हलो माई फैमिली आज मेरे को बताते हुए बड़ा दुख हो रहा है कि जो हमारी जूली यानि जो हमारे पास में डोग है वो आज दैथ हो गई है उसकी आपको भी पता है कि वो ओल्ड एज हो गई थी इमालो उसकी एज शोरा साल के सम्थिंग हो गई थी तो नौर्मली जो डोग होते हैं वो 12-13 साल तक ही जिते हैं बकि यह माली जिये हमारी साथ में आपका प्यार और भगवान का आशिरवात से जो हमारी जूली इतना सर्वाइकल कर गई इतना बहुत सारे आपको प्यार उसका आशिरवात हमारे को मिला हमने उस पे इतनी सारी आपके लिए वीडियो तयार की तो आप भी दुआ करिए कि उसकी आत्मा को शांती मिले और वो जाकर के एक अच्छा जीवन, एक नए जीवन में हमारे साथ में दुबार से जुड़े कि मैं अपने सब्द व्यक्त नहीं कर सकता तो प्लीज आप ऐसे ही प्यार बनाए रखें और देखें मैं ये वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ को जिससे कि आपको भी पता हो कि देखें जो अपनी जो जूली है जो अपनी एक घर का सदस्य थी अपनी जो यूटूब की जर्मे में अपने सबसे ज़्यादा उस पे ही वीडियो बनाई तो इसलिए मेरे को आपको बताना बहुत जरूरी था तो प्लीज आप भी दुआ करिए कि उसको शांती मिलें फिर मिलते हैं में कुछ भी नहीं बता सकता आपको मैं कुछ नहीं कह सकता आप ऐसे ही प्यार बनाई रखिए आप भी अपने डोग को यह मा लीजीए मैं आपको कुछ टिप्स दे रहा हूं जिससे कि आपका डोग अच्छी लाइफ आपके साथ में स्पैंट करें यानि आपके साथ में जितना हो सके अपना जीवन व्यातित कर सकें देखिए आपको भी पता है कि जो डोग ज्यादा इस नहीं होती नूर्मल 10 से 12 साल तक ही जिते हैं बाकी हम अपने एकश्पिरियंस से आपके प्यार से इतने जितना हो सकता था हमने अपने डोग को बहगवान की दाह से इतने जिन तक जिन्दा रखा तो आपके लिए टिप्स है कि जिससे कि आप भी अपने डोग में ऐसी कोई बीमारी ना हो कोई भी ऐसे मिकलब देखिए इसमें कोई एपिटाइटिस वाइरस डिफ्रेंट डिफ्रेंट वाइरस होते हैं जो कि डोग में आते हैं उसकी वज़े से जो डोग होते हैं वो सर्वाइकल नहीं करते हैं तो उस कंडिशन में आपको यह करना है पहले ही जब आप लेकर आ रहे हो उसके 40-45 दिन पर फस्ट वैक्सिन बरूर करवाए साथ में टाइम टू टाइम उसकी डी वर्मिंग करें देखिए यह मुस्ट ली जो हमने अब तक अपने एक्सपिरियंस से आपको बहुत सारी चीजे बताई साथ में मेडिशन के बारे में बताया तो ऐसे ही आपका प्यार बनाए रखें देखिए अब हमारे पास में जूली तो नहीं रही बाकी इन फ्यूचर भगवान के दया से और कर दो लाए डाइव साथ में में जूली थाइव साथ में जूली तो तो अपका प्तार का प्यार खास रहाद से और